नवस्कार सभी सम्मानित जजेच, भारत के सॉलिश्टेटर जनरल भाई तुशार महता जी, एड़ोकेट जनरल गुजराद स्री कमल टिवेदी जी, बार के सभी सम्मानित सदस्यगर्ण, देवी और सजनों, गुजराद हाई कोट की डायमंड जुबिली के इस अवसर पर आप सभी को ब बहुत बहुत बधाई, और गुजरातना सहु वाला नागरिक भाईयों बहनों ने पड़ खुब-खुब बधाई, पिछले साथ बर्षों में, अपनी कानूनी समझ, अपनी विद्वत्ता और बाउधिक्ता से, गुजरात हाई कोट और बार दोनों ने ही एक बिशिष्ट पहचान बनाई हैं, गुजरात हाई कोट ने सत्य और न्याय के लिए, जिस कर्तव्य निस्ट्रा से काम किया है, अपने सम्वेधानिक कर्तव्यों के लिए, जो तत्परता दिखाई हैं, उसने भारतिय न्याय व्यवस्ता और भारत के लोकतंत्र, दोनों को ही मजबूत किया है, गुजरात हाई कोट की अविश्मनिय यात्रा की स्पृति में, आज एक डाग टिकट जारी किया गया है, मैं इस अवसर पर न्याय जगत से जुड़े, आप सभी महनुभावों को, गुजरात की जन्ता को अपनी शुब कामनाय देता हूँ, मानिय हमारे सम्रिधान में, लेजिसलेचर, एजुकुटिव और जुड़िशरी, उनको दी गई जिम्मेदारी, हमारे सम्रिधान के लिए प्राणवायू की तरह है, आज हर देश्वासी, पूरे संतों से ये कह सकता है, कि हमारी जुड़िशरी ने, न्याई पालिकाने, सम्रिधान की प्राणवायू की सुरक्षा का अपना दाईत्व, पूरी द्रड़ता से निभाया है, हमारी जुड़िशरी ने, हमेशा, सम्रिधान की रचनात्मक और सकारात्मक व्याख्या करके, खुद सम्रिधान को भी मजबुत किया है, देश्वासीों के अधिकारों की रक्षा हो, नीजी स्वतंत्रता का प्रश्न हो, ऐसी परिस्तित्या रही हो, जब देश हीत को सरवोच्च प्रात्विक्ता देनी हो, जुड़िशरी ने, अपने इन दाईत्वों को समझा भी है, और निभाया भी है। आप सभी भी भली भाती जानते हैं कि भारतिय समाज में, रूल अफ लौ, सदियों से, सभ्यता और सामाजिक तानेबाने का, हमारे संस्कार का आधार रहा है। हमारे प्राचीन गरंथों में कहा गया है, न्याय मुलं सुराज्यम स्यात, यानि सुराज्य की जड़ी न्याय में हैं, रूल अफ लौ में हैं। ये विचार आधिकाल से हमारे संस्कारों का भी हिस्सा रहा है। इसी मंत्र ने हमारे स्वतंत्रता संगराम को भी नईतिक ताकत दी और यही विचार हमारे सम्विधान निर्माताओं ने भी सम्विधान निर्मान के समय सबसे उपर रखा था। हमारे सम्विधान की प्रस्तावना, रूल अफ लो के इसी संकल्प की अभीवक्ती है। आज हर एक देशवासी को गर्व है कि हमारे सम्विधान की इस भावना को, इन मुल्यों को, हमारी न्याय पालिका ने निरंतर उर्जा दी है, दिशा दी है। न्याय पालिका के प्रती इस भरोसे ने हमारे सामान्य से सामान्य मानवी के मन में एक आत्मिश्वात जगाया है। सच्चाई के लिए खड़े होने की उसे ताकत दी है। और जब हम आजादी से अब तक देश की इस यात्रा में जुडिशरी के योगदान की चर्चा करते हैं। तो इसमें बार के योगदान की चर्चा भी अवश्यक होती है। हमारी न्याय व्यवस्ता की ये गवरोवसाली इमारत बार के ही पीलर पर खड़ी है। दसकों से हमारे देश में बार और जुडिशरी मिलकर ही न्याय के मुल्भुत उद्देशों को पुरा कर रहे हैं। हमारे सम्मिधान ने न्याय की जो धारणा सामने रखी है। न्याय के जो आदर्स भारतिय संसकारों का हिस्सा रहे हैं। वो न्याय हर भारतिय का अधिकार है। इसलिए कि जुडिशरी और सरकार दोनों का ही दाईत्व है कि दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र में वो मिलकर वर्ल क्लास जुडिशर सिस्टिम, जस्टिस सिस्टिम खड़ा करे। हमारा जस्टिस सिस्टिम ऐसा होना चाहिए, जो समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति के लिए भी सुलब हो, जहां हर व्यक्ति के लिए न्याय की गारंटी हो और समय से न्याय की गारंटी हो। आज न्याय पालिका की तरह ही सरकार भी इस दिशा में अपने कर्तवियों को पूरा करने के लिए निरंतर प्यास कर रही है। भारत के लोक्तंत्र ने, हमारी न्याय पालिका ने, कठीन से कठीन समय में भी भारतिय नागरिकों के न्याय के अधिकार को सुरक्षित रखा है। कोरोना वैश्विक महमारी के समय में हमें इसका उत्तम उधारन फिर एक बार देखने को मिला है। इस आपना में अगर एक और देश ने अपना सामर से दिखाया, तो दूसरी और हमारी न्याय पालिका ने भी अपने समर्पन और कर्तब्य निस्ठा का उधारन पेश किया है। गुजराथ हाइकोट ने जिस तरह लोगडाउन के शुरुआती दिनों में ही वीडियो कांफरेंसे सुनवाई करना शुरू कर दिया। जिस तरह SMS कॉल आउट, मुकदमों की E-Filing और E-Mail My Case Status की सेवा शुरू की गई। कॉड के डिस्प्ले बॉर्ड की YouTube पर स्ट्रीमिंग शुरू की गई। हर दिन जज्जमेंट्स और और्डर्स वेबसाइट पर अपलोड किया गई। इन सब ने ये सित्र किया है कि हमारा जस्टिस सिस्टिम कितना एडप्टिव है और न्याय के लिए उसके प्रयासों का विस्तार कितना ज़्यादा है। मुझे बताया गया है कि गुजराद हाई कोड तो इस दवरान कोड प्रोसीडिंस की लाइव स्ट्रीमिंग करने वाला भी पहला कोड बना है। और ओपन कोड की जिस अवधाना पर लंबे समय से चर्चा होती रही है उसे भी गुजराद हाई कोड ने साकार करके दिखाया है। हमारे लिए ये संतोष का विशह है कि कानून मंत्राले ने इकॉर्ट इंटिग्रेटेड मिशन बोर्ट प्रोजेक्ट के तहद जो डिजिटल इंफास्ट्रेक्टर को खड़ा किया था। उसने इतने कम समय में हमारे कोड को वर्चुल कोड के तौर पर काम करने में मदद की है। डिजिटल इंडिया मिशन आज बहुत तेजी से हमारे जस्तिस सिस्टम को आधुनिक बना रहा है। आज देश में अठारा हजार से ज़्यादा कोड कंप्राइज हो चुकी हैं। सुप्रीम कोड से वीडियो कांफरेंसिंग और टेली कांफरेंसिंग को लीकल सेंक्टिटी मिलने के बाद से भी सभी अदालतों में इप्रोसिटिंगे में तेजी आई है। ये सुनकर हम सभी का गवरो बढ़ता है कि हमारा सुप्रीम कोड खुद भी आज दुनिया में वीडियो कांफरेंसिंग के द्वारा सबसे ज़्यादा सुनवाई करने वाला सुप्रीम कोड बन गया है। दुनिया में हमारे हाई कोड और डिस्तिक कोड भी कोड के टाइम में जादा वीडियो कांफरेंसिंग सुनवाई कर चुके हैं। केसेज की इफ फाइली इसकी सुविधा ने भी इज अफ जस्टिस को एक नया आयाम दिया है। इसी तरह आज हमारी अदालतों में हर केस के लिए एक यूनिक आइडेनिफिकेशन कोड और क्यूर कोड दिया जा रहा है। इससे न केवल केस से जूड़ी हर जानकारी हासिल करने में आसानी हुई हैं, बलकि इसने नेशनल जूडिशल डेटा ग्रीड की भी एक प्रकारते मजबुत नीव रखी है। नेशनल जूडिशल डेटा ग्रीड के जरिये, लॉयर्स और लिटिगेंस केवल क्लिक मात्र से सभी केसेश और ओर्डर्स देख सकते हैं। ये इज अब जस्टीस नक्केवल हमारे नागरिकों के इज अब लिविंग को बढ़ा रहा है, बलकि इससे देश में इज अब डूइंग बिजनेस भी पढ़ा है। इससे विदेशी निवेशकों में ये भरोसा जगा है कि भारत में उनके न्याईक अधिकार सुरक्षित रहेंगे। और भी तेजी से बढ़े इस दिशा में सुप्रिम कॉर्ट की ए कमिटी एन आइसी के साथ मिलकर काम कर रही हैं। मजबूत सुरक्षा के साथ साथ क्लाउड बेज इंफासक्तर जैसी सुभिधाओं को सामिल करने पर काम हो रहा है। हमारे जस्टिस सिस्टिम को फ्यूचर रेडी बनाने के लिए नयाईक प्रक्रियाओं में आर्टिफिशल इंटेलिजन्स के इस्तिवाल की संभावनाओं को भी ए आई की संभावनाओं को भी तवासा जा रहा है। आर्टिफिशल इंटेलिजन्स से जुड़ी सरी की एफिशन्सी भी बढ़ेगी और स्पीड भी बढ़ेगी। इन प्रयासों में देश का आत्मनिर्भर भारत अभ्यान बड़ी भूमी का निभाने बाला है। आत्मनिर्भर भारत अभ्यान के तहट भारत के अपने वीडियो कांफरेंस प्लेटफर्म को भी प्रोच्साहित किया जा रहा है। देश में डिजिटल डिवाइड को कम करने के लिए सामान्य लोगों की मदद के लिए हाई कोर्ट्स और डिस्टिक कोर्ट्स में इसेवा केंदर भी खोले जा रहे हैं। हम सभी ने देखा हैं कि महामारी के इस कठीन समय में ऑनलाइन यी लोक अदालत भी एक न्यू नॉर्मल बन गई हैं। संयोग से ये गुजराद ही था जहां 35-40 साल पहले जुनागर में पहली लोक अदालत लगाई गई थी। आज यी लोक अदालत समयबत और सुविधापुन न्याय का एक बड़ा माज्यम बन रही हैं। देश के 24 राज्यों में अब तक लाखों मुकदमें यी लोक अदालतों के में आ चुके हैं और उनका निप्तारा भी हो रहा है। यही गती, यही सुविधा और यही विश्मास आज हमारी न्यायिक व्यवस्ता की मांग है। गुजरात एक और बात के लिए भी अपने योगदान के लिए गर्व करता रहा है। गुजरात पहला राज्य था जिसने इवनिंग कोड की परंपरा शुरू की से और गरीबों की भराई के लिए अनेक इनिशेटिव लिए से। किसी भी समाज में नियमों और नीतियों की सार्थक्ता न्याय से ही होती है। न्याय से ही नागरीकों में निश्चिंतता आती हैं और एक निश्चिंत समाज ही प्रगती के बारे में सोचता है, संकल्प लेता है और पुर्शार्थ करके प्रगती की और बढ़ता है। मुझे विश्वास है कि हमारी न्याई पाली का, न्याई पाली का से जुड़े आप सभी बरिष्ट सदस्य, हमारे सम्मिधान की न्याई शक्ति को निरंतर सदक्त करते रहेंगे, न्याई की इसी शक्ति से हमारा देश आगे भड़ेगा, और आत्म निर्भर भारत का सपना, हम सब अपने प्रयत्नों से, अपने पुर्शांत से, हमारी सामुहिक शक्ति से, हमारी संकल्प शक्ति से, हमारी अभिरत साधना से, हम सिद्ध करके रहेंगे, इनी शुब कामनाओं के साथ, आप सभी को एक बार फिर डायबन जुबिली की बहुत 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 बदाई, अनेक अनेक शुब कामनाओं, आनन थो हो, आजे गणा बदाने मलवान थो, अनेक जुना जुना मित्रों ना चेहरा, स्क्रीन पर जोई रहोचु, लामा सभय पच्छी जोई रहोचु, अनेक बडी लोना पड़ाजे, दर्शन थे रहाचे, खोब आनन थो, बदाने, दूर दूर थी पन बली ने, खोब खोब दनिवाग।